हेलो दोस्तों, Drishti PCS यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। आप जानते हैं कि G20 का आयोजन 9 से 10 सितंबर के मध्य में दिल्ली में हुआ और आयोजन के बाद में कई सारे मुद्दे हमारे सामने निकल के आ रहे हैं। पर्यावरण से संबंधित मुद्दा हो या फिर इकोनॉमी से संबंधित कोई मुद्दा हो, वो भी अब निकल के सामने आ रहे हैं। तो ऐसे कंडीशन में एक इंपॉर्टेंट इशू है, एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है पर्यावरण से संबंधित। आज हम लोग देखने की कोशिश करेंगे G20 देशों की उत्सर्जन संबंधी प्रतिबद्धताएं क्या हैं और अभी इसको United Nation secretary Antonio Guterres ने ये मुद्दा उठाया है कि G20 के अंतर्गत जितने सदस्य देश हैं वो अपने NDC को पूरा करें और उसको अपडेट करें, समय के साथ उसको बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट करें। NDC क्या होता है, अभी हम लोग Paris Agreement के अंतर्गत उसको समझने की कोशिश करेंगे। दो तीन बातें हैं जिनको एंटोनियो गुटेरस ने उठाया है। पहली बात इन्होंने ये कहा है कि मैं G20 में एक स्पष्ट और जरूरी दलील के साथ आया हुआ हूं। दलील क्या है? इन्होंने कहा कि हम जैसे हैं वैसे ही जारी नहीं रह सकते। अर्थात अभी वर्तमान में जिस तरीके से क्लाइमेट एक्शन को लेकर के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो पहले हैं, जो एक्शन किए जा रहे हैं, वो पर्याप्त नहीं है। जितनी तेजी से जलवायु परिवर्तन हो रहा है और उसके खिलाफ या उसको कम करने के लिए जो राष्ट्रीय स्तर पर एक्शन प्लान बनाया जा रहा है वो अभी अच्छा नहीं बताया जा रहा है, बेहतर नहीं है। इससे और आगे बढ़ करके हमें एक्शन करना होगा, एक्शन लेना होगा, तब जाकर के ये चीज़ें सही हो सकती हैं। दूसरी बात इन्होंने कहा कि पेरिस समझौता को बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए। तो ये तो सबसे बड़ा ड्राबैक रहा है कि पेरिस समझौते में उत्सर्जन संबंधी जो बातें हैं उनको एक प्रकार से बाध्यकारी नहीं बनाया गया। इस वजह से ये स्वैच्छिक आधार पर छोड़ दिया गया कि जो भी राष्ट्रीय स्तर के देश हैं वो अपने आप से इसको डिसाइड करेंगे। तो ये भी बात कही जा रही है। दूसरी बात ये भी इन्होंने कहा कि जीवाश्म ईंधन परियोजनाओं के लिए लाइसेंसिंग और फंडिंग रोक दिया जाए। तो जीवाश्म ईंधन के स्थान पर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ने की बात की। तो दो तीन बातें हैं। एक तो नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन की बात की कि राष्ट्रीय स्तर पर जो क्लाइमेट से क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए क्लाइमेट एक्शन प्लान है उसको बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट करने की बात की। दूसरा, जीवाश्म ईंधन से फिर किसमें नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ने की बात की। और सबसे बड़ी बात यह है कि G20 देशों से ही ये क्यों गुजारिश कर रहे हैं कि आप राष्ट्रीय स्तर पर अपने यहाँ जितने भी राष्ट्र हैं अपने यहाँ नेशनल एक्शन प्लान को बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट करें, ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो आप जानते हैं कि G20 का प्रतिनिधित्व भी व्यापक है। G20 के प्रतिनिधित्व की बात करें तो आप देखेंगे कि ग्लोबल जीडीपी का 85%, वहीं ग्लोबल ट्रेड का 75% और ग्लोबल पॉपुलेशन का दो तिहाई प्रतिनिधित्व हमें जी ट्वेंटी सदस्य राष्ट्रों के माध्यम से दिखाई पड़ता है। तो इस वजह से अभी जी ट्वेंटी देशों से ये अर्ज कर रहे हैं, ये एक प्रकार से गुजारिश कर रहे हैं कि आप सभी लोग जो है बेहतर तरीके से जो आपके यहाँ के NDCs हैं उनको फॉलो करें, जो नेशनल क्लाइमेट एक्शन प्लान है उनको आप इम्प्लीमेंट करें। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपके लिए एक सूचना है दोस्तों। आप देखें, हिंदी दिवस आप जानते हैं कि 14 सितंबर को मनाया जाता है। हिंदी दिवस के अवसर पर Drishti ias की तरफ से एक भारी डिस्काउंट दिया जा रहा है 50% का हिंदी माध्यम के सभी ऑनलाइन। यहाँ पर हिंदी माध्यम याद रखिएगा, हिंदी माध्यम के लिए है ये। हिंदी माध्यम के सभी ऑनलाइन पेन ड्राइव कोर्सेज और टेस्ट सीरीज पर 50% की भारी छूट दी जा रही है और ये ऑफर केवल 14 सितंबर तक प्रभावी रहेगा। अधिक जानकारी के लिए आप लोग जो नंबर दिया गया है इसके ऊपर फोन कॉल कर सकते हैं। और ये सारी चीजें आपको कहाँ मिलेंगी? दृष्टि लर्निंग ऐप पर। इसको आप लोग प्ले लिस्ट से डाउनलोड करिए और इन सुविधाओं की बेहतर तरीके से फायदा लाभ उठाइए। चलिए हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि चर्चा के प्रमुख बिंदु क्या होंगे हमारे सामने। सबसे पहले हम लोग देखने की कोशिश करेंगे खबर क्या है, फिर उसके बाद में देखेंगे कि जी ट्वेंटी के उत्सर्जन संबंधित NDC क्या है और इसी के अंतर्गत हम लोग देखेंगे ग्लोबल वार्मिंग क्या है संक्षिप्त में। साथ ही साथ हम लोग Paris Agreement भी देखेंगे। 2015 का जो Paris Agreement हुआ था जिसमें NDC की संकल्पना हमारे सामने आई थी उसको देखेंगे। भारत ने अपने NDC को किस तरीके से Paris Agreement के दौरान रखा। फिर बाद में हम लोग देखेंगे शुद्ध शून्य उत्सर्जन, उसके बाद में हम लोग देखेंगे एक अभ्यास प्रश्न। तो चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं कि हमारे सामने खबर क्या है। G twenty what are the emission related commitments of the countries. तो मैंने आपको बताया कि जी ट्वेंटी समिट का आयोजन 9 से 10 सितंबर के मध्य में नई दिल्ली में हुआ और ऐसे कंडीशन में कई सारे पर्यावरणीय मुद्दे हमारे सामने निकल के आए, कई सारे आर्थिक मुद्दे निकल के आए। अब उसमें से ये कहा जा रहा है कि इमिशन से रिलेटेड जो कमिटमेंट है जी ट्वेंटी के अंतर्गत सदस्यों का वो क्या है और अभी उनको अपडेट किया गया है, वो भी हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जी ट्वेंटी देशों के उत्सर्जन संबंधित NDC क्या है, इसको जानने से पहले हमें जानने की कोशिश करना होगा कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है। तो आप देखेंगे दोस्तों, ग्लोबल वार्मिंग का मतलब होता है कि प्राकृतिक संसाधनों के अत्यधिक दोहन और मानवीय क्रियाओं ने जिस तरीके से इस धरा पर जो तापमान है, सामान्य तापमान है, उसमें वृद्धि किया है, उसी को हम लोग सम्मिलित रूप से कहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग हो गया है। अगर हम लोग बात करें सामान्य तापमान की, तो आप जानते हैं कि सामान्य तापमान हमारा कितना दिखाई पड़ता है, 27 डिग्री सेल्सियस। और आप जानते हैं कि अगर इस तापमान में Greenhouse गैसों के माध्यम से अगर वृद्धि हो जाती है, जिसमें CO2 है, फिर आपका फिर उसके बाद में आप देखेंगे नाइट्रस ऑक्साइड है। अगर इन गैसों के माध्यम से वृद्धि हो जाता है तो उसी को हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। आप सामान्यतया देखें कि कार्बन डाइऑक्साइड अगर वायुमंडल में सामान्य रूप से उत्सर्जन इसका हो रहा है तो ये पृथ्वी के लिए लाभदायक साबित होता है, उष्मा को रोक करके पृथ्वी को गर्म करने में सहायक होता है। लेकिन वहीं अगर आप देखेंगे कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित ना होती तो पृथ्वी क्या होता, एक ठंडे रेगिस्तान की तरह हो जाता। तो सामान्य तौर पर CO2 का इमिशन होना जरूरी है, लेकिन अत्यधिक CO2 का इमिशन हो जाएगा फिर ग्लोबल वार्मिंग की परिणति हमारे सामने आएगा परिणाम के रूप में। लेकिन वायुमंडल CO2 की मात्रा बढ़ने से जितनी उष्मा पृथ्वी को गर्म रखने के लिए चाहिए उससे कहीं ज्यादा उष्मा CO2 रोक ले रही है। CO2 तो अधिक उष्मा को रोक लेगी। अब ऐसे कंडीशन में क्या होगा, ऐसे कंडीशन में परिणाम के रूप में हमें ग्लोबल वार्मिंग नजर आएगा। अब हम लोग बात करते हैं पेरिस समझौते की। तो आप जानते हैं कि 2015 में दोस्तों पेरिस समझौता हुआ था और इसी पेरिस समझौता के दौरान एक सौ पंचानवे देशों ने ये सहमति दर्ज की थी कि जिस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग की घटनाएं बढ़ रही हैं, ग्रीन हाउस गैसों का इमिशन हो रहा है, उसको कम करने की कोशिश की जाएगी। अब इसी के अंतर्गत ये बात सामने आई कि इस सदी के अंत तक जो वैश्विक औसत तापमान है उसको पूर्व औद्योगिक स्तर के से दो डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होने देना है और कोशिश कितना करना है, वन डिग्री, one point five degree Celsius तक ही इसको सीमित करने की कोशिश करना है। दूसरी बात ये कही गई कि मानवीय गतिविधियों के द्वारा जो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो रहा है उसको भी हम लोग कम करेंगे। और साथ ही साथ ये कहा गया कि इसी ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए हम लोग राष्ट्रीय स्तर पर एक निर्धारित योगदान की संकल्पना को प्रस्तुत करेंगे और इसके माध्यम से ये देखेंगे कि हमें कितने वर्षों में कितना कार्बन का इमिशन करना है, कितना CO2 का इमिशन करना है, जिसको हम लोग कभी-कभी क्या बोलते हैं, NDC बोलते हैं। तो NDC और एनएसीपी दोनों एक ही चीज है, ठीक है। तो यहां पर यह बात सामने आई कि हम लोग एक टारगेट सेट करेंगे कि हमें 2030 तक इतना कार्बन का इमिशन करना है, और ताकि आप देखें कि जो टारगेट सेट किया गया है कि पूर्व औद्योगिक स्तर के तापमान से 2 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान नहीं होना चाहिए और इसको सीमित करने की कोशिश करना है 1.5 डिग्री सेल्सियस तक ही इसको सीमित करने की कोशिश करना है। वहीं ये सारी बातें राष्ट्रीय स्तर पर ये कही गई कि ये ऐच्छिक हैं, राष्ट्र अपने आप से डिसाइड कर सकते हैं कि इनको कितना कार्बन का इमिशन करना है। फिर वही साथ में ये कहा गया कि जितने भी विकसित राष्ट्र हैं वो विकासशील देशों के लिए क्लाइमेट फाइनेंस उपलब्ध करवाएंगे, ताकि जो विकासशील राष्ट्र हैं और जो अल्प विकसित राष्ट्र हैं वो भी क्लाइमेट चेंज से संबंधित चीजों को इंप्लीमेंट कर पाएं। अगर हम लोग बात करें कि भारत ने NDC के अंतर्गत किन मुद्दों को उठाया, किन चीजों को टारगेट को सेट किया, तो आप देखेंगे कि भारत ने कहा कि 2030 तक 2005 का जो लेवल है उसके मुकाबले हम लोग 33 से 35 फीसदी तक उत्सर्जन को कम करेंगे, उत्सर्जन तीव्रता को कम करेंगे। भारत ने कहा कि वृक्षारोपण और वन क्षेत्र में वृद्धि के माध्यम से 2030 तक 2.5 से 3 बिलियन टन CO2 के बराबर Carbon sink करेंगे। अब Carbon sink में क्या है कि जितना हम कार्बन का इमिशन कर रहे हैं उसी के एवरेज में हम लोग क्या करेंगे, पेड़ पौधे लगाएंगे और पेड़ पौधों के माध्यम से आप जानते हैं कि कार्बन का सिंक होता है। अब ऐसे कंडीशन में भारत ने एक और बात कही कि भारत ने कहा कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में अवस्थित जितने भी देश हैं उन देशों को मिला करके हम एक सौर गठबंधन बनाएंगे और इसकी जो इसकी परिणति हमें दिखाई पड़ती है आईएसए के रूप में। आप लोग जानते हैं कि 2015 में ही इंटरनेशनल सोलर अलायंस हमारे सामने आता है। फ्रांस और भारत की मदद से इस अलायंस को गठित किया जाता है और फिर उसके बाद में आप देखेंगे कि नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर भारत सहित जो कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य में स्थित देश हैं सब बढ़ने लगते हैं। अगर अभी वर्तमान में जो updated national national determined contribution है वो अगर उसकी बात करें तो अभी वर्तमान में अपडेटेड कुछ जो राष्ट्र हैं वो प्रस्तुत कर रहे हैं। क्लाइमेट वॉच ने ये बात कही है कि रूस और अर्जेंटीना को छोड़कर G20 के सभी देशों ने दिसंबर 2020 और अप्रैल 2023 के बीच अपना अद्यतन पहला NDC प्रस्तुत किया है। तो NDC का मतलब क्या हुआ कि नेशनल स्तर पर ये डिटरमाइन करना कि हमें कितना उत्सर्जन करना है ताकि हमारा जो टारगेट है Paris Agreement के तहत वो टारगेट पूरा हो सके। टारगेट क्या है कि पूर्व औद्योगिक स्तर के तापमान की तुलना में दो डिग्री सेल्सियस से अधिक हमें तापमान बढ़ने नहीं देना है। कोशिश क्या करनी है कि 1.5 डिग्री सेल्सियस तक ही तापमान बढ़ सके, इससे अधिक ना बढ़े ताकि जनजीवन प्रभावित ना हो सके। ऑस्ट्रेलिया ने क्या डिसाइड किया, 2030 तक Greenhouse गैसेस का उत्सर्जन 2005 के स्तर से तिरालीस परसेंट कम करने की बात की। मेन मेन देश जो है G20 के अंतर्गत उन्हीं को हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। ब्राजील ने कहा कि 2005 की तुलना में 2025 में Greenhouse गैसेस का उत्सर्जन सैंतीस परसेंट कम करेंगे और वही 2050 तक इन्होंने कहा कि हम 50 परसेंट कम कर देंगे। दूसरी बात, चीन ने कहा कि 2030 तक सकल घरेलू उत्पाद की प्रति इकाई कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को 2005 के स्तर से पैंसठ परसेंट कम करेंगे। अभी हम लोग देखेंगे कि कुछ लगभग छह या सात देश ऐसे हैं जो वैश्विक कार्बन उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं, खासकर 50 परसेंट से अधिक के लिए जिम्मेदार हैं। और इसके साथ में ईयू ने कहा कि 2030 तक शुद्ध घरेलू Greenhouse गैसेस उत्सर्जन को कम से कम 55 परसेंट कम करेंगे। अब सभी राष्ट्र अपने NDC को अपडेट करके बता रहे हैं और ये जो बेस लाइन ले रहे हैं कि 2005 की तुलना में अभी तक क्या चल रहा था, पूर्व औद्योगिक स्तर की तुलना में, अर्थात पूर्व औद्योगिक स्तर की कोई वैसे टाइमलाइन डिसाइड नहीं किया गया कि 1990 इन जनरल माना जाता है, कभी ये स्पष्टीकरण नहीं किया गया कि कितना है पूर्व औद्योगिक स्तर का टाइमलाइन। भारत ने कहा कि 2005 के स्तर की तुलना में 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को 45% कम करेंगे। और यहां पर भारत कितना कह रहा है, यहां पर अगर आप देखें तो भारत कह रहा है कि हम 2005 के मुकाबले 30 से 35 फीसदी तक कम करेंगे। और यहां पर भारत क्या कह रहा है, यहां पर भारत कह रहा है कि 2005 के स्तर की तुलना में 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को 45% कम करेंगे, अर्थात 10% की वृद्धि किया भारत ने। भारत का लक्ष्य 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से 50% संचयी विद्युत स्थापित क्षमता हासिल करने का है। तो गैर जीवाश्म आधारित का मतलब कि अब नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की बात की जा रही है, और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों के क्रम में आप देखेंगे सौर ऊर्जा की बात हो, भारत जिस तरीके से काम कर रहा है, सौर ऊर्जा के साथ साथ पवन ऊर्जा है, फिर उसके बाद में आप देखेंगे बायो एथेनॉल का इस्तेमाल है, ठीक है। तो इन सारी चीजों को भारत ये बात इसमें रख रहा है कि हम 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से 50% विद्युत ऊर्जा को हासिल करेंगे। ये लक्ष्य भारत ने स्थापित किया है। अब यूके क्या कह रहा है कि 1990 के स्तर की तुलना में 2030 तक Greenhouse गैसेस के उत्सर्जन को कम से कम अड़सठ परसेंट कम करना है। तो यूके 1990 का जो है बेस ले रहा है, भारत ने 2005 का बेस लिया है। अमेरिका ने कहा कि 2030 तक अपने शुद्ध Greenhouse गैसेस उत्सर्जन को 2005 के स्तर से 50 से बावन फीसदी कम करना है। तो जो जितने भी मेन राष्ट्र हैं उन्होंने कोशिश की है कि अपने NDC को अपडेट करें। अब शुद्ध शून्य लक्ष्य क्या होता है? शुद्ध शून्य लक्ष्य का तात्पर्य यही है कि जितना आपने इमिशन किया है और उसका इमिशन कहीं ना कहीं से भरपाई हो जाए, चाहे पेड़ पौधे लगा करके, ठीक है, या फिर अन्य तकनीकी के माध्यम से उसका भरपाई हो जाए, जो वायुमंडल है वो आपका हरा भरा बना रहे। तो आप देखेंगे जितना हम कार्बन का इमिशन करते हैं उसी के एवज में हम पेड़ पौधे लगा दें, संतुलन की स्थिति अर्थात Greenhouse गैसेस को उत्सर्जन करें Greenhouse गैसेस का, साथ ही साथ उत्सर्जन में यथासंभव शून्य के करीब कटौती हो कि हम उत्सर्जन लगभग कम ही कर दें, शून्य के करीब हो जाए। पेरिस समझौते में वैश्विक तापमान वृद्धि को डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के लिए Greenhouse गैसेस उत्सर्जन कम करना, ये बात शुद्ध शून्य उत्सर्जन के अंतर्गत आती है। इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उत्सर्जन को 2030 तक 45% कम करना, जो पेरिस समझौता का लक्ष्य है कि डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक हमें जो है कार्बन का इमिशन कम करना है या तापमान, सॉरी तापमान को कम रखना है। तो इस लक्ष्य को आप देखेंगे कि ये कब पूरा हो पाएगा, जब 2030 तक 45% कम करें तभी ऐसा हो पाएगा, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। अब आगे हम लोग देखें कि शुद्ध शून्य लक्ष्य में भारत का क्या शुद्ध शून्य लक्ष्य दिखाई पड़ता है। तो आप भारत का शुद्ध शून्य लक्ष्य की बात करें तो भारत ने कहा है कि 2070 तक हम शुद्ध शून्य लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे। और साथ ही साथ आप देखेंगे कि अधिकांश G20 देश अपने नेट शून्य लक्ष्य को प्राप्त करने की राह पर नहीं है। ये रिपोर्ट भी अभी आई है कि जिस तरीके से सभी देश ये निर्धारित कर चुके हैं कि शुद्ध शून्य लक्ष्य हम प्राप्त करेंगे, वो कहीं न कहीं अपने लक्ष्य की प्राप्ति की ओर नहीं बढ़ पा रहे हैं। 2022 यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम उत्सर्जन अंतर रिपोर्ट के अनुसार ये कहा गया कि सात देश ऐसे हैं जो Greenhouse गैसेस के उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं, वो भी 75 परसेंट उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं। सात देशों का नाम बताया कि चीन, America, Bharat, European Union, Indonesia, रूस और ब्राजील। ये 2020 में Greenhouse गैसेस के उत्सर्जन के लगभग आधे के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये रिपोर्ट आ रही कि शुद्ध शून्य उत्सर्जन का जो लक्ष्य रखा गया था, जो टारगेट डिसाइड किया गया था, वो पूरा होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। इसी वजह से आप देखेंगे कि यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी हैं एंटोनियो गुटेरस, ये ये बात कहते हैं कि ये केवल औपचारिक वाला मामला नहीं कि आप औपचारिक रूप से अपने टारगेट को सेट करें कि हम राष्ट्रीय स्तर पर ये टारगेट सेट किए कि इतना उत्सर्जन करेंगे, इसको व्यवहारिक स्तर से भी हमें फॉलो करने की जरूरत है। तो अभी ये चर्चा में रहा है। चलिए हम लोग देखने की कोशिश करते हैं अभ्यास प्रश्न हमारे सामने क्या है। भारत ने शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य कब तक रखा है? तो आपके सामने विकल्प है 2030 तक, 2070 तक, 2050 तक, 2040 तक। तो इसका सही विकल्प क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।